Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
तो फ्रेंड्स, chilli garlic paneer बनाने के लिए हमने यहाँ गार्लिक लिया है यानी लहसुन, और जितना हम अधिकतर सब्जी बनाने में लहसुन लेते हैं उसे थोड़ा सा ज़्यादा ले लें। और यहाँ ये लिए है मैंने लाल मिर्च, इनको मैंने पानी में ना भिगो के रख दिया था आधा घंटा और पानी से निकाल के हमने इसको यूज़ कर लिया। वन फोर टी स्पून इसमें नमक डालेंगे और एक छोटा चम्मच इसमें हमने विनेगर डाला है, ये ज़रूर डालें। और बस फिर दो बड़ा चम्मच इसमें पानी और डाल दें और बस इसको पीस लें और स्मूथ पेस्ट बना लें। ये देखिए इस टाइप का पेस्ट बन जाएगा। तो चलिए इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो हमारा chilli garlic paneer बनाने के लिए ये बनाना ज़रूरी था। तो चलिए अभी एक फ्राई पैन लिया है या कढ़ाई ले लें और उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल डाला है हमने और इसमें डाल दिया है जीरा। और जीरे के चटकने के बाद बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे और फिर इसमें डाल देंगे करी पत्ता। और जब ये सारी चीज़ें चटकने लगेंगी तब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसको बारीक बारीक कट कर लिया था, काफ़ी फाइन चॉप करें। और इसको अभी हम भून लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। और हमें प्याज को तब तक भूनना है जब तक इनका हल्का गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, हल्का सा कलर आना चाहिए। देखिए धीरे धीरे ये कलर आ भी रहा है। इसी तरह हम भून लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर को भी बहुत अच्छे से फाइन चॉप करना है या फिर आप पीस लें। वैसे मैंने यहाँ पर चॉपर में बहुत अच्छे से फाइन चॉप कर लिए हैं और इनको भी हम पकने देंगे। जैसे जैसे ये पकेंगे तो थोड़ा सा ना पानी छोड़ने लग जाएंगे। और फिर इसमें डाल देंगे हम अपनी जो लहसुन और मिर्ची वाला जो पेस्ट बनाया था ना हमने, वो डाल दिया इसमें और बढ़िया से हम पका लेंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, ज़्यादा तेज़ हो जाए तो लो कर सकते हैं। और इसको लगभग दो मिनट तक के लिए हमें पकाना है। और जैसे जैसे ये पकेगा ना फिर और ज़्यादा पानी छोड़ने लग जाएंगे। जो टमाटर हमारे हैं वो काफ़ी पानी छोड़ देंगे। बस कुछ सेकंड के लिए और पकाएंगे तो पानी भी गायब हो जाएगा और सूख जाएगा। अब हम ड्राई मसाले डालेंगे। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन फोर टीस्पून जीरा पाउडर और वन फोर टीस्पून गरम मसाला पाउडर डाला है। और इनको हम, हम अच्छे से मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पे इसको भून लेंगे। जब हम मसाले डालेंगे तब गैस का फ्लेम लो रखेंगे, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और बस लो फ्लेम पे इसको थोड़ा सा भून लेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने पनीर की बहुत सारी क्विक एंड इजी रेसिपी दी है अपने चैनल पे, आप जाकर उनको भी चेक कर सकते हैं। मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और फिर इसमें हमने डाल दिया है पानी, लगभग वन फोर्थ कप पानी डाला है। ये देखिए वन फोर्थ कप पानी डालने से इस टाइप की ग्रेवी बन जाएगी। अगर इससे थोड़ी पतली आपको ग्रेवी चाहिए तो आप थोड़ा और पानी डाल सकते हैं। थोड़ी देर पकाने के बाद ये थोड़ा ड्राई होनी शुरू हो जाएगी और फिर इसमें हमने पनीर डाल दिया है।
और अभी पनीर को ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारी ग्रेवी पनीर पर अच्छे से कोट होनी चाहिए। और फिर इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। मैंने वन फोर टीस्पून डाला है, पहले भी इसमें हमने नमक डाला है, तो इस बात का ध्यान रखें ज़्यादा नमक ना डाल दें। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए बहुत ही बढ़िया बनता है, एकदम अलग डिफरेंट टेस्ट आता है इसका। Chilli garlic paneer का बहुत ही डिफरेंट होता है दूसरे पनीर की रेसिपी से ये। तो बढ़िया से मिक्स कर रहे हैं और बहुत आसान रेसिपी है। चलिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है और अभी हम इसको ढक कर लगभग एक से दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे लो फ्लेम पे। और ये लीजिए दो मिनट हो गए हैं और दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है, एकदम ग्रेवी भी ड्राई हो गई है। पहले तो लग रही थी जैसे पतली पतली है, नहीं ग्रेवी भी एकदम परफेक्ट है। मिक्स कर लिया अच्छे से। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे ऊपर से।
फटाफट से इसको मिक्स कर देंगे और धनिया डालने के बाद हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना, बस मिक्स करना है। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और चलिए अभी सर्व करते हैं अपने chilli garlic paneer को। बहुत ही टेस्टी बना है। किसी भी लंच -डिनर के लिए ये एक बहुत ही आसान और क्विक रेसिपी है पनीर की, और आप इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं। और ऊपर से भी बारीक कटा हुआ हरा धनिया से इसको गार्निश कर देंगे तो बहुत ही सुंदर दिखता है देखने में भी। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को अपने लंच, -डिनर या टिफ़िन में एक बार ज़रूर ऐड करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।